बहुचर्चित रूचिता हत्याकांड के आरोपी दिव्य कोठारी को न्यायालय ने उम्र कैद की सजा सुनाई। ऑर्बिट कॉम्प्लेक्स में सवा छह साल पहले इस जघन्य हत्याकांड के बाद आरोपी ने खुद को मानसिक बीमार व पागल साबित करने का प्रयास करते हुए हर तरह के हथकंडे अपनाए थे, लेकिन पुलिस व एफएसएल के मजबूत साक्ष्य के कारण वह सलाखों से बाहर नहीं निकल पाया। गत 1 दिसंबर 2016 को सुखेर थाना पुलिस ने ऑर्बिट कॉम्प्लेक्स में दिव्य पुत्र अरविंद कोठारी ने रुचिता पत्नी के बी गुप्ता की निर्मम हत्या कर दी थी। हत्या के पीछे गलत नीयत सामने आई थी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करके विरुद्ध न्यायालय में चालान पेश किया था। लोक अभियोजक सुरेंद्र चंद्र शर्मा ने 35 गवाह एक दस्तावेज पेश किए। आरोप सिद्ध होने पर न्यायालय ने आरोपी को धारा 302 में आजीवन कारावास व पचास हजार रुपए का अर्थदंड की सजा सुनाई है। ऑर्बिट कॉम्प्लेक्स में हुआ यह हत्याकांड आज भी शहरवासियों के जहन से नहीं निकल पाया। आरोपी ने स्वयं को बचाने के लिए मृतका के मुंह पर पानी से इतने वार कर दिए कि उसके चेहरे की हड्डियां टूट गई थी। विशब्द तरीके से हुए इस हत्या के बाद udaipur में समस्त अधिवक्ताओं ने पैरवी करने से मना करते हुए विरोध जताया था। वहीं फैसला आने के बाद लोगों का कहना है कि आज सही मायने में मृतका की आत्मा को शांति मिली है।
दिनांक एक बारह दो हज़ार सोलह को महिला अधिवक्ता अपने कॉम्प्लेक्स में थी, जिसका मर्डर सुबह आठ से दस बजे के बीच हुआ। इस पर दिव्य कोठारी नाम के व्यक्ति को अपने आप को समर्पण करने पर पेश हुआ और बाद अनुसंधान न्यायालय में चालान udaipur पेश हुआ, जिसमें अधिवक्ता महिला मृतका महिला अधिवक्ता होने के नाते udaipur के अधिवक्ताओं ने कोई पैरवी नहीं की। माननीय उच्च न्यायालय द्वारा यह प्रकरण चित्तौड़गढ़ डीजे को हस्तांतरित किया गया, जिसके द्वारा वो ओमी पुरोहित डीजे द्वारा इस प्रकरण का आज दिनांक को निर्णय पारित करते हुए धारा 302, 450, चार बटा पच्चीस आर्म्स एक्ट में दोषी पाते हुए 302 में आजीवन कारावास एवं पचास हजार रुपया अर्थदंड, 450 में पाँच वर्ष का कारावास व पाँच हजार रुपया अर्थदंड से दंडित किया।